नमस्कार बच्चों, मेरा नाम प्रदीप सिंह भाटिया है और आज मैं आपको बारहवीं कक्षा के अर्थशास्त्र का तीसरा अध्याय मुद्रा तथा बैंकिंग में बैंकिंग के बारे में बताऊंगा। बैंकिंग होता क्या है? बैंकिंग मुख्य रूप से एक ऐसी संस्था होती है जो मुद्रा को अपने पास जमा के रूप में स्वीकार करती है तथा लोगों को आवश्यकता पड़ने पर ऋण के रूप में प्रदान करती है। बैंक कई प्रकार के होते हैं। मैं आपको आज वाणिज्य बैंक तथा केंद्रीय बैंक के बारे में बताऊंगा। वाणिज्य बैंक क्या होता है? इसे व्यापारिक बैंक भी कहते हैं। वाणिज्य बैंक का जनता के साथ प्रत्यक्ष संबंध होता है। वाणिज्य बैंक जनता का पैसा स्वीकार करता है कई रूपों में। कई प्रकार के खाते वह जनता के स्वीकार करता है, जैसे बचत जमा खाता, सावधि जमा खाता, इसी प्रकार से चालू खाता तथा जनता को ऋण भी प्रदान करता है। वाणिज्य बैंक का प्रमुख कार्य साख निर्माण, साख निर्माण अर्थात साख का सृजन है। वाणिज्य बैंक साख का सृजन कैसे करता है? मुख्य रूप से वाणिज्य बैंक के पास जनता अपना पैसा जमा करवाती है, जो वाणिज्य बैंक की प्राथमिक जमा होती है। प्रत्येक वाणिज्य बैंक उस जमा का एक न्यूनतम भाग, जिसे हम आरक्षित कोष कहते हैं, अपने पास रखता है तथा बाकी का पैसा वह ऋण के रूप में प्रदान करता है। आरक्षित कोष का निर्धारण केंद्रीय बैंक द्वारा किया जाता है। 10 प्रतिशत, पाँच प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत या बीस प्रतिशत, जो भी प्रतिशत होगा वह केंद्रीय बैंक द्वारा निर्धारित किया जाता है, जो सभी व्यापारिक और वाणिज्य बैंकों को स्वीकार करना होता है। जैसे एक व्यक्ति ने राम, राम ने एक हजार रुपये अपने बैंक में जमा किए, उसका बैंक उसके आरक्षित अनुपात का दस प्रतिशत अर्थात सौ रुपये आरक्षित कोष में रख लेता है तथा नौ सौ रुपये ऋण के रूप में किसी अन्य व्यक्ति को दे देता है।
श्याम, जिसे ऋण की आवश्यकता है, बैंक श्याम को 900 रुपए ऋण प्रदान कर देता है। प्रत्येक वाणिज्य बैंक को यह पता है कि कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि एक ही समय में सभी खाताधारी अपनी जमाएँ निकलवाने के लिए आ जाएँगे। वाणिज्य बैंक को पता है कि प्रत्येक खाताधारी अपनी राशि का कुछ भाग ही निकलवाता है, इसीलिए वाणिज्य बैंक एक आरक्षित कोष अपने पास रखता है। बैंक ने श्याम को 900 रुपए का ऋण प्रदान किया। वाणिज्य बैंक कभी भी किसी ग्राहक को नकद के रूप में ऋण नहीं देता। वाणिज्य बैंक उस ऋणी का अपने यहाँ खाता खोलता है तथा उसके खाते में ऋण की राशि जमा करवा देता है। उसके पश्चात ऋणी उस राशि को चेक के द्वारा वाणिज्य बैंक अर्थात अपने बैंक से निकलवा सकता है। यहां हमने देखा कि राम ने एक हजार रुपए अपने बैंक में जमा किए। उसके बैंक ने 10% राशि अपने पास आरक्षित कोष में रखी तथा 900 रुपए ऋण श्याम को प्रदान किया। यह 900 रुपए श्याम के बैंक की जमाओं के रूप में स्वीकार की जाती है। इसी प्रकार श्याम का बैंक 10% राशि अर्थात 900 रुपए का 90 रुपए, 900 रुपए का 10% अर्थात 90 रुपए आरक्षित कोष में रख लेता है तथा 810 रुपए वह किसी तीसरे व्यक्ति, मान लीजिए घनश्याम, को प्रदान कर देता है। इस अवस्था में हमने देखा कि केवल तीन चरणों में वाणिज्य बैंक ने कितना साख का सृजन किया। केवल दो चरण में केंद्रीय बैंक की 1900 रुपए की साख सृजन शक्ति हुई। उस 1900 रुपए में 810 रुपए आप और जोड़ लीजिए तो 2710 रुपए का साख सृजन हुआ। यह चरण लगातार चलता रहता है और अंत में साख का बहुत अधिक सृजन होता है, अर्थात मुद्रा का सृजन होता है। अब मैं आपको इसे एक उदाहरण के द्वारा समझाता हूं। यहां पर चार कॉलम है। प्रथम चरण, जिसमें एक व्यक्ति ने बैंक में एक हजार रुपए जमा किए। मान लीजिए आरक्षित अनुपात 10% है।
तो व्यापारिक बैंक उस एक हज़ार का दस प्रतिशत अर्थात सौ रुपये आरक्षित कोष में रख देता है तथा नौ सौ रुपये ऋण। यह नौ सौ रुपये उस व्यक्ति को दिए जाते हैं जिस व्यक्ति को ऋण की आवश्यकता है। यह नौ सौ रुपये दूसरे चरण में जमा के रूप में किसी अन्य बैंक द्वारा स्वीकार किए जाता है। दूसरे चरण में इस 900 का 10 प्रतिशत अर्थात नब्बे रुपए आरक्षित कोष वाले कॉलम में आता है तथा 810 रुपए ऋण के कॉलम में आता है और यह 810 रुपए किसी तीसरे व्यक्ति को ऋण के रूप में प्रदान किए जाते हैं जो किसी तीसरे बैंक के लिए जमा के रूप में स्वीकार किया जाता है। इस प्रकार कई चरणों के पश्चात आप देखेंगे तो कुल मुद्रा अर्थात साख का सृजन दस हजार रुपए हुआ। साख सृजन का बीजगणितीय एक फॉर्मूला होता है, प्राथमिक जमा गुणा एक, जिसे हम विभाजित करते हैं आरक्षित अनुपात से। प्राथमिक जमा अर्थात सबसे पहला धन जो वाणिज्य बैंक में जमा के रूप में दिया गया, जिसकी राशि एक हजार रुपए थी, अर्थात एक हजार गुणा एक विभाजित कर देते हैं दस प्रतिशत, क्योंकि आरक्षित अनुपात दस प्रतिशत है। इसका हल करने पर हमें दस हजार रुपए प्राप्त होता है। तो निष्कर्ष यह निकला कि केवल एक हजार रुपया वाणिज्य बैंक में जमा के रूप में देने पर अंत में वाणिज्य बैंक द्वारा साख का सृजन दस हजार रुपए के समान किया जाता है। परंतु इसकी भी कुछ सीमाएँ हैं। मान लीजिए यदि आरक्षित अनुपात दस प्रतिशत की जगह बीस प्रतिशत हो तो इसका अभिप्राय यह है कि पहले वाणिज्य बैंक दस प्रतिशत आरक्षित कोष में रखकर नब्बे प्रतिशत ऋण के रूप में किसी अन्य व्यक्ति को देता था, परंतु अब आरक्षित अनुपात बीस प्रतिशत होने पर केवल अस्सी प्रतिशत ही ऋण वह अन्य व्यक्ति को दे पाएगा। अर्थात ऋण की राशि अन्य व्यक्ति को जितनी कम मिलेगी, साख का सृजन उतना ही कम होगा। दूसरी सीमा यह है, यदि प्राथमिक जमा एक हजार रुपए के स्थान पर पाँच सौ रुपए होती है तो साख का सृजन घट जाएगा।
यह साख सृजन की प्रमुख रूप से दो सीमाएँ हैं। इसके अतिरिक्त कई अन्य सीमाएँ भी होती हैं। वाणिज्य बैंक का यह महत्वपूर्ण कार्य होता है। अगला मैं आपको केंद्रीय बैंक के बारे में बताऊँगा। केंद्रीय बैंक किसी भी देश का सर्वोच्च बैंक होता है, अर्थात सबसे बड़ा बैंक। प्रत्येक देश का एक ही केंद्रीय बैंक होता है। भारत का केंद्रीय बैंक है भारतीय रिजर्व बैंक। यह भारत का केंद्रीय बैंक है। केंद्रीय बैंक के भी कई कार्य होते हैं। केंद्रीय बैंक का सबसे प्रमुख महत्वपूर्ण कार्य होता है नोट निर्गमन, अर्थात नोट निर्गमन का पूर्ण अधिकार, एकाधिकार केंद्रीय बैंक के पास होता है तथा यह नोट केंद्रीय बैंक की देयताओं के रूप में होता है। देयताएँ अर्थात दायित्व के रूप में होता है। आपने देखा होगा प्रत्येक नोट पर लिखा हुआ होता है कि मैं धारक को दस रुपए अदा करने का वचन देता हूं। इसका अभिप्राय यह हुआ कि यह केंद्रीय बैंक के लिए एक देयता दायित्व है। केंद्रीय बैंक का यह सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है। दूसरा कार्य सरकार का बैंकर, एजेंट तथा परामर्शदाता। केंद्रीय बैंक सरकार के बैंकर के रूप में सरकार की ओर से कई प्रकार की मुद्राओं को स्वीकार करता है तथा अन्य क्षेत्रों को उनका भुगतान भी करता है। केंद्रीय बैंक सरकार के लिए बिल्कुल उसी प्रकार से कार्य करता है जैसे एक वाणिज्य बैंक जनता के लिए। यह सरकार के लिए बैंकर का काम करता है। अन्य कार्य एजेंट के रूप में। एजेंट के रूप में केंद्रीय बैंक अन्य देशों से ऋण प्राप्त करता है, ऋणों का भुगतान करता है, ब्याज प्राप्त करता है, ब्याज का भुगतान करता है। इसी प्रकार से परामर्शदाता। परामर्शदाता के रूप में केंद्रीय बैंक सरकार को विभिन्न प्रकार की जानकारी प्रदान करता है, जैसे विदेशी विनिमय दर क्या है, विदेशी विनिमय भंडार कितना है, आयात तथा निर्यात की दर क्या है।
यह मैंने आपको केंद्रीय बैंक के दो कार्य बताए। पहला निर्गमन, दूसरा सरकार का बैंकर, एजेंट तथा परामर्शदाता। केंद्रीय बैंक का तीसरा कार्य बैंकों का बैंक। केंद्रीय बैंक सभी वाणिज्य बैंकों का सर्वोच्च बैंक होता है। केंद्रीय बैंक वाणिज्य बैंक के साथ भी उसी प्रकार से कार्य करता है जैसे एक वाणिज्य बैंक जनता के साथ। आवश्यकता पड़ने पर केंद्रीय बैंक वाणिज्य बैंक को अल्पकालीन या दीर्घकालीन ऋण प्रदान करता है। केंद्रीय बैंक वाणिज्य बैंकों के आरक्षित कोषों को अपने पास स्वीकार करता है और उन आरक्षित कोषों को वाणिज्य बैंक को ही आवश्यकता पड़ने पर ऋण के रूप में प्रदान भी करता है। केंद्रीय बैंक का अन्य कार्य अंतिम ऋणदाता, अर्थात किसी भी देश में केंद्रीय बैंक अंतिम ऋणदाता के रूप में कार्य करता है। यह एक ऐसा अंतिम क्षेत्र होता है जो वाणिज्य बैंक या सरकार को ऋण प्रदान करता है। केंद्रीय बैंक का अन्य कार्य साख का नियंत्रण, अर्थात एक अर्थव्यवस्था में साख या मुद्रा का पूर्ण नियंत्रण केंद्रीय बैंक के हाथ में होता है। मुद्रा का अर्थव्यवस्था में विस्तार करना है या संकुचन करना है, उसके लिए केंद्रीय बैंक द्वारा कई प्रकार की नीतियां बनाई जाती हैं। इस नीति को मौद्रिक नीति कहते हैं। अब तक मैंने आपको केंद्रीय बैंक के कार्य बताए कि केंद्रीय बैंक क्या कार्य करता है एक अर्थव्यवस्था में। अगला, केंद्रीय बैंक की साख नियंत्रण की नीतियां। केंद्रीय बैंक द्वारा जो नीति बनाई जाती है, अभी मैंने आपको बताया, उसे मौद्रिक नीति कहते हैं। इस नीति के अंतर्गत पहला उपकरण बैंक दर। यह वह दर होती है जिस पर एक केंद्रीय बैंक द्वारा वाणिज्य बैंक को ऋण प्रदान किया जाता है। यदि केंद्रीय बैंक द्वारा यह बैंक दर बढ़ा दी जाती है तो इसका अभिप्राय हुआ कि ऋण महंगा हो गया या साख महंगी हो गई। ऋण महंगा होने पर ऋण की मांग कम हो जाती है। ऋण की मांग कम होने पर अर्थव्यवस्था में मुद्रा का संकुचन होता है।
इसके विपरीत यदि केंद्रीय बैंक द्वारा बैंक दर कम कर दी जाती है तो इसका अभिप्राय है कि वाणिज्य बैंकों को अब केंद्रीय बैंक से कम दर पर ऋण प्राप्त होगा और वाणिज्य बैंक भी जनता को कम दर पर ऋण प्रदान कर पाएगा। जनता को कम दर पर ऋण प्राप्त होगा, ऋण की मांग बढ़ेगी। ऋण की मांग बढ़ने पर बाजार में वस्तुओं और सेवाओं की मांग भी बढ़ेगी। यह मुद्रा का विस्तार करता है। अन्य उपकरण, खुले बाजार की क्रियाएं। इसके अंतर्गत केंद्रीय बैंक द्वारा खुले बाजार में जनता से, सरकार से या वाणिज्य बैंक से प्रतिभूतियों की खरीद तथा बिक्री की जाती है। केंद्रीय बैंक यदि जनता को या वाणिज्य बैंक को अपनी प्रतिभूतियां बेचता है तो उन प्रतिभूतियों के बदले में जनता द्वारा एवं वाणिज्य बैंकों द्वारा भुगतान किया जाता है, जिससे वाणिज्य बैंकों के अपने कोष कम हो जाते हैं। वाणिज्य बैंकों के कोष कम होने पर वाणिज्य बैंकों की ऋण देने की क्षमता भी घट जाती है, जिससे मुद्रा का संकुचन हो जाता है। अर्थात यदि केंद्रीय बैंक द्वारा खुले बाजार में अपनी प्रतिभूतियां बेची जाती हैं तो मुद्रा का संकुचन होता है। यदि केंद्रीय बैंक वाणिज्य बैंकों की प्रतिभूतियों को खरीद लेता है तो उसके बदले में केंद्रीय बैंक द्वारा वाणिज्य बैंकों को, जनता को भुगतान के रूप में राशि दी जाती है और वाणिज्य बैंकों के आरक्षित कोष बढ़ जाते हैं। इन आरक्षित कोषों के बढ़ने का अभिप्राय है कि वाणिज्य बैंकों की ऋण देने की क्षमता भी बढ़ जाती है। ऋण देने की क्षमता बढ़ने से अर्थव्यवस्था में, बाजार में मुद्रा का विस्तार होता है। अन्य उपकरण, न्यूनतम नकद निधि अनुपात, न्यूनतम आरक्षित अनुपात भी कहते हैं इसे। यह वह न्यूनतम राशि होती है जो प्रत्येक वाणिज्य बैंक को केंद्रीय बैंक के पास आवश्यक रूप से रखनी पड़ती है।
यदि यह आरक्षित अनुपात अधिक हो जाता है, अर्थात केंद्रीय बैंक द्वारा वाणिज्य बैंक को कहा जाता है कि जितनी राशि आप मेरे पास पहले रखते थे, अब उससे अधिक राशि मेरे पास रखिए, तो वाणिज्य बैंकों के अपने आरक्षित अनुपात कम हो जाएँगे। अपने आरक्षित अनुपात कम होने के कारण वाणिज्य बैंकों की ऋण देने की क्षमता भी घट जाएगी, जिससे अर्थव्यवस्था में मुद्रा का संकुचन हो जाएगा। इसके विपरीत यदि केंद्रीय बैंक द्वारा वाणिज्य बैंक को कहा जाता है कि आप न्यूनतम राशि जो कि मेरे पास रखते हैं वह कम रखिए, तो वाणिज्य बैंकों के आरक्षित अनुपात बढ़ जाएँगे। आरक्षित राशि बढ़ने से वाणिज्य बैंकों की ऋण देने की क्षमता भी बढ़ेगी। ऋण देने की क्षमता बढ़ने से अर्थव्यवस्था में बाजार में मुद्रा का विस्तार होगा। अन्य उपकरण वैधानिक तरलता अनुपात, यह वह न्यूनतम राशि होती है जो प्रत्येक वाणिज्य बैंक को अपने पास रखनी आवश्यक होती है ताकि वह अपने ग्राहकों की आवश्यकताओं को संतुष्ट कर सके, ताकि वह अपने ग्राहकों की आवश्यकता अनुसार उनकी राशि का भुगतान कर सके। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि वाणिज्य बैंक साख निर्माण के समय 10% राशि अपने पास रखता है। यह वही वैधानिक तरलता अनुपात होता है। यदि वाणिज्य बैंक अपने पास वैधानिक तरलता अनुपात अधिक रखता है तो इसका अभिप्राय है कि वाणिज्य बैंक द्वारा बाजार में ऋण कम दिया जा सकेगा, जिससे अर्थव्यवस्था और बाजार में मुद्रा का संकुचन हो जाएगा। इसके विपरीत यदि वैधानिक तरलता अनुपात वाणिज्य बैंक द्वारा कम की जाती है तो वाणिज्य बैंकों के पास ऋण देने की राशि अधिक होगी, जिससे अर्थव्यवस्था में मुद्रा का साख का विस्तार होगा। यह उपकरण, यह नीतियाँ किसी भी केंद्रीय बैंक द्वारा अर्थव्यवस्था की तेजी तथा मंदी को आधार मानकर चलाई जाती है।
अर्थव्यवस्था में, बाजार में क्या रूप है, बाजार में किस वस्तु की कितनी मांग है, उसे देखते हुए केंद्रीय बैंक द्वारा यह नीतियां समय अनुसार चलाई जाती हैं तथा समय अनुसार इनमें कई प्रकार के बदलाव भी किए जाते हैं। अंत में मैं आपको वाणिज्य बैंक तथा केंद्रीय बैंक में थोड़ा सा अंतर बताता हूं। केंद्रीय बैंक किसी भी अर्थव्यवस्था का सर्वोच्च बैंक होता है, परंतु वाणिज्य बैंक बैंकिंग प्रणाली का केवल एक भाग होता है। केंद्रीय बैंक को मुद्रा निर्गमन का एकाधिकार होता है। वाणिज्य बैंक को इस प्रकार का कोई अधिकार नहीं मिलता। केंद्रीय बैंक का जनता के साथ कोई प्रत्यक्ष संबंध नहीं होता, जबकि वाणिज्य बैंक का जनता के साथ प्रत्यक्ष संबंध होता है। किसी भी अर्थव्यवस्था में केंद्रीय बैंक द्वारा मौद्रिक नीति बनाई जाती है, जबकि वाणिज्य बैंक द्वारा उस मौद्रिक नीति को अपनाया जाता है। केंद्रीय बैंक सरकार के लिए प्रत्यक्ष रूप से कार्य करता है, जबकि एक व्यापारिक बैंक सरकार के लिए केवल तभी कार्य करता है जब केंद्रीय बैंक उसे अधिकार देता है। आज के अध्याय में हमने बैंकिंग के बारे में पढ़ा। मुझे आशा है आपको बहुत अच्छा लगा होगा। नमस्कार।